Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. सहकारी बैंकों को रिजर्व बैंक की निगरानी में रखने का फैसला केंद्र ने इनके उपभोक्ताओं का भरोसा बढ़ाने और सरकारी योजनाओं का लाभ उन तक पहुँचाने के मकसद से किया है। पिछले कुछ समय में कई सहकारी बैंकों में घोटाले सामने आने से उपभोक्ताओं का भरोसा कमज़ोर होने लगा था। खासकर पंजाब एवं महाराष्ट्र सहकारी बैंक में हुए व्यापक घोटाले के बाद सहकारी बैंकों की साख को ज़बरदस्त झटका लगा था। उसमें हज़ारों खाता धारकों का पैसा डूबने का खतरा पैदा हो गया था। तब रिजर्व बैंक के हस्तक्षेप से उन्हें उबारने का प्रयास किया गया। केंद्र के ताज़ा फैसले से उपभोक्ताओं का भरोसा निस्संदेह बढ़ेगा। सहकारी बैंकों को वित्तीय लेन देन के क्षेत्र में काम करने की अनुमति देने के पीछे मकसद था कि उनके ज़रिए छोटी कमाई और निवेश करने वालों को मदद मिलेगी। वे इनके माध्यम से अपने कारोबार आदि को आगे बढ़ाने के लिए कर्ज भी ले सकेंगे। सहकारी बैंकों, समितियों का संचालन चूँकि स्थानीय स्तर पर होता है और उसमें सदस्यों को अपनी सुविधा के अनुसार नीतियाँ बनाने का अधिकार होता है, इसलिए उन्हें रिजर्व बैंक की निगरानी से दूर रखा गया था। इसी तरह गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ भी काम करती रही हैं। इनका कामकाज इस तरह होते हुए भी बिल्कुल भिन्न होता है। मगर कुछ सहकारी बैंकों ने नियम कायदों की अनदेखी करते हुए न सिर्फ अपना आकार बढ़ाना शुरू किया, बल्कि अनियमितताओं के रास्ते भी खोल दिए। इससे स्वाभाविक ही सहकारी बैंकों का मकसद कहीं हाशिए पर चला गया। सरकार के ताज़ा कदम से उनकी मनमानी रोकने में मदद मिलेगी।
फिलहाल करीब पंद्रह सौ शहरी और अंठावन बहुराज्यीय सहकारी बैंक हैं, जिनसे साढ़े आठ करोड़ से ऊपर ग्राहक जुड़े हैं। इन बैंकों के ग्राहक छोटे कारोबारी, अनियोजित क्षेत्रों में काम करने वाले लोग होते हैं। वे अपनी छोटी छोटी बचत बचत इन बैंकों में रखते और अपने कारोबार आदि के लिए छोटे छोटे कर्ज लेते हैं। पर कुछ सहकारी बैंक बड़े स्तर पर धोखाधड़ी करने वालों का सहयोग करते हैं। जैसे नोटबंदी के दौरान कुछ सहकारी बैंकों ने बड़े पैमाने पर नोट बदले थे। तब भी इन बैंकों पर कड़ी निगरानी रखने की ज़रूरत रेखांकित की गई थी। पीएमसी जैसे बहुराज्यीय सहकारी बैंक तो अपनी शाखाएँ फैलाने और बड़े कारोबारियों को अपने साथ जोड़कर सरकारी योजनाओं में सेंध लगाना शुरू कर दिया था। सरकार का मकसद है कि देश का हर नागरिक बैंकिंग प्रणाली से जुड़े, ताकि गरीब परिवारों के लिए चलाई जा रही योजनाओं का फैसला उनके खाते में पैसा उनके खाते में सीधा पहुँच सके। पर सहकारी बैंक इस मकसद में रुकावट पैदा कर रहे थे। केंद्र ने गरीबों, गरीबी रेखा से नीचे बसर करने वाले लोगों, स्व सहायता समूहों आदि के लिए अनेक योजनाएँ चला रखी हैं। कोरोना संकट के समय मुद्रा ऋण योजना के तहत छोटे कर्जदारों को ब्याज में दो प्रतिशत का लाभ देने की घोषणा भी की है। पर सहकारी बैंकों का कारोबार संदिग्ध होने से वे लाभ वास्तविक उपभोक्ताओं तक पहुँचा पाना संदेह के दायरे में आ गया है। सरकार ने अनेक उपभोक्ता वस्तुओं पर से सब्सिडी हटाकर उनका पैसा सीधे गरीब नागरिकों के खाते में डालना शुरू किया है। मनरेगा जैसी योजनाओं का पैसा भी सीधे खाते में पहुँचाया जाता है। ऐसे में अगर बैंकिंग प्रणाली में पारदर्शिता नहीं होगी तो उन योजनाओं का मकसद हाशिए पर जाना स्वाभाविक है। सहकारी बैंकों पर रिजर्व बैंक की निगरानी से पारदर्शिता आने की उम्मीद बनी है। स्टॉप।